नई संसत बवन में सैंगोल लगा हुआ है कई लोग विरोध करने की राजतंत्र का प्रतीक है अब लोगतंत्र में जनिता की ताकत है जनिता की सरकार है तो इसको हटाया जाए ये एक तरह की तानासाही का सिंबोल मैसूस होता है उसके इतिहास में अगर जाते हैं तो वही चीज है कि राजताही का सिंबोल है और आवेश से उन्होंने कोशिस किया था लेकिन देश की जन्ता ने एक सांदार प्रदर्शन करके तमाचा मारा है लोगतंत्रिक तरीके से पेनी नजर रहेगी जहां पर भी रिजर्व केटेगरी के लोगों के साथ अन्या है हुआ हम खड़े रहेंगे अन्या नहीं होने देंगे लड़ना पड़ेगा लड़ेंगे सदन के अंदर लड़ेंगे सड़कों पर लड़ना पड़े वाँ लड़ेंगे हर जेग लड़ाई लड़ेंगे यह जो रह रहेके अंदर की भावना जो निकल के आरिये लोगों में इस बावना को कैसे देखने का हिंदू राष्ट्र का खत्रा भी मौशूद है या सभीदान को मानने वाले लोगों ने सबक किसी धर्मा के नाम से राष्ट्र का निर्माण और आइद्दा में खुद हा रहे हैं हमारी आइडिन्टिटी आज जो बनी है वो हमारे कम्यूनिटी के लोगों के दारा बलिदान त्याग देने की वज़े से है तो हमारा फर्ज़ बनता है कि सितिहास को उजागर करें और सवेदानिक जो प्रावदान है जो मानसिक्ता भरी हुई है उन मानसिक्ता का इशू है वो इतनी गंदी सोच रखते हैं और इनको बुगतना पड़ेगा जो सिक्सा मंत्री है जिसके बाद जो डिपार्मेंट है जो आने वाले भविश्यत तए करेगा इस तरह का मंत्री एसी डिपार्मेंट का मंत्री ऐसा अगर बयान देता है तो इससे बड़ा दुर्बाग्य राजस्तान का और पूरे देश का नहीं हो सकता है जैभीम भूद भूद स्वागे था आपका अमारी इस खास पेशकर्स में मेरे साथ इस वद एक ऐसी शक्सित हैं जो अपनी खास पैचान रखती है राजस्तान में भारत आदिवासी नाम से एक पार्टी बनाई और पहली बार सांसदी का चुनाव लड़ा और सीधे देश की संसद में पहुँच गे जैभीम जैजोहार का नाराज संसद में सुनाई दिया और एक बुलंद आवाद संसद में आने वाले पात साल में सुनाई देगी राजकुमार रोतिन का नाम है पूंट पर बैठकर संसद पर पहुँचे थे ये खास अंदाज आदिवासियत की पहचान इसको कैसे आगे बढ़ाएंगे बिलकुल मुझे अवसर मिला है पूरे देश के आदिवसी का नितरतो साथ ही हमारे सी कम्यूनिटी OBC माइनोरोटी दलीट और साथ ही मैं तो उनमें बात करता हूँ कि जो मानवता में विश्वास करते हैं मानव धर्म सबसे बड़ा धर्म मानते हैं उन सब की आवाज बनके सदन के अंदर गुजएंगे मैं मेरे निर्वाचन सेत्री की जनता बासवाड़ा की जनता को धन्यवाज जयना चाहूँगा आपके चैनल के मादम से कि उन्होंने मुझे इस काबिल बनाया और मैं अवश्य कोशिश करूँगा कि इस पांस साल के अंदर बेस्ट परफॉमेंस करें ताकि हमारे जो गरीब दवे कुछले समूद आए कि जो लोग है किसी की के अंदर में पार्टी रही हो लेकिन हमारी कम्यूटी के लोगों के लिए आज भी दबा हुआ है हर प्रकार का रिजिर्विशन के मामले में सबसे बड़ा खिलवार हो रहा है है और आज जो एक कारिकरम का में वेश था जातिकद जंगंड़ा यह सब से बड़ा मुद्दा है कि देस में जातिक quad जंगनआ होनी ची हम फोड़ेस्ट में अंदर वणविभा के अंदर जंगंदा करा रहें कि इसके अंदर सेर कीतने है पैंथर कितने है मुलब जानवरों की जनगनना करा रही है सरकाँ लेकिन कम्यूंटी की जनगनना नहीं करा रही है जरुरी इसलिए है कि उसके इसाब से इसकिम बनेगी उसकी इसाब से city division होगी कि उसके हिसाब से सदनों के अंदर प्रतिनी दीतवर आएगा लेकिन यह लोग दीरे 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 गामों में कई इलागों में जातीवा तो बरा रखा बहुत सारा लेकिन जन्गन्डा नहीं कर रहे हैं तो हमारा सबसे बड़ा मुद्दा रहेगा हीजाती जन्गन्डा हो फी जो है डिमांड रखी जाती है कि ये दिया जाए लेकिन जो सरकारी रिजर्वेशन है वही पूरा नहीं मिल रहा उसमें से भी कई बार बैकलोग रह जाता है नोट फाउंड सूटेबल कर दिया जाता है तो आप जो नई संसत बनी है जिसमें ज्यादा नुमाइंद की रहेगी आप जिसे लोगों जो की तो क्या ये हकमारी नहीं होगी इसमें आपकी नजर रहेगी पूरी 100 परसेंट नजर रहेगी कहते हैं कि वह पेनी नजर रहेगी जहाँ पर भी रिजर्व के टेगरी के लोगों के साथ अन्याय हुआ हम खड़े रहेंगे अन्या नहीं होने देंगे लड़ना पड़ेगा लड़ेंगे सदन के अंदर लड़ेंगे सड़कों पर लड़ना पड़ेंगे हर जग लड़ेंगे अन्याय नहीं होने देंगे हमारी जानकरी में जहां पर भी आएगा हम लड़ेंगे आपने शपत ली तो उस समय पर जैभीम जैजोहार का नारा लगाया और इस बार संसद में जैभीम का नारा जैसमिधान का नारा बहुत गुंज रहा है ज्यादा तर लोग इस तरह के नारे लगा रहे हैं तो नई तरह की एक इबारत है राजनिती में कि दलिद बहुजन आदिवासी राजनिती की शुरुआत हो गई है तो क्या ये राजनिती आने वाली पात साल की दिशा तै कर देगी कि आप जो राजनिती होगी वो दलिद बहुजन आदिवासी के नाम पर ही होगी अब इसी पर एजंडा सेट होगा इन कम्यूनिटी के लोगों को हमें साथ दबाया गया सविधान निर्मान में मुख्य भूमिका रही बाबासाब मेडेकर के जैपाल से मुंडा के इनके अलावा और भी कम्यूनिटी के लोग थे सबकी रही लेकिन वह वास्तविक जिनकी जो भूमिका रही इनको दबाया जा रहा है साथ ही आज जो हम इस काविल बने हैं वो कईन के सविधान सविधान के आधार पर मने हैं सविधान के अंदर रिजर्वेशन पॉलिसी थी और रिजर्वेशन पॉलिसी भी इसलिए आई कि हमारे लोगों ने अंगरजों से मुगलों से लड़ाई लड़ी त्याग बलिदान और इसी वजह से प्रावदान हुआ है तो हमारी आइधेंटि पर निए के लौगों के दारीदान त्यागत देने की वजह से तो हमारा फर्स भंता है किसा हो उजागर करें प्रावदान ने नати के रख्षा भाग करें तो आपके आंके राजस्तान के अगर बात करें तो आपके शिक्षा मंत्री ने आदिवासिय के डीने पर सवाल उठाया जिसके बाद काफी विरोध परदर्शन भी हो रहा है और लोग अपने डीने सेंपल बेज रहे हैं इसको कैसे देखते हैं क्या प्रितिक यह मदन दिलावर जी का इ यह थे सब्सक्षा मंत्री जो आने भविशच्य करेंगा इस तरह का मंत्री एस अगर बयान देता है तो इससे बड़ा दूरबाग्य राजस्तान का और पूरे देश का नहीं हो सकता है तो उसको लेके हम देश लिवल पे आंदोराण छेड़ेंगे और ये बात दबने वाली खतम चारपास दिन, दस दिन, एक मेना, दो मेना नहीं ये आने वाले समय तक और उनको राजस्तान के आने वाले चुनाम में इस बात का भुगतना पड़ेगा इनके बलाई इसी में हैं कि वो माफी मांग लें आप पट से इस्तिपा दे दे अगर वो जब तक नहीं देंगे तब तक ये मुहिम चलती रहेगे आप जिस कारिक्रम में आए हैं यहाँ पर चतरपाल गंगवार भी सांसट जो बरेली से हैं वो बैठे हुए हैं और उन्हों ने जब संसत में शपत ली तो जय हिंदू राष्ट्र का नारा लगाया और वो नारा जो है उस पर कई लोगों की निगा थी कि अने क समोग कर जाती आने का धर्म्य हन हर विकती हर धर्माहर जाती के ऐस गुंटे के विक्ति को जीने का बीवेक्टि का आज़ा दी है फिर हिंदू राष्टा फिर दूसरे समय कम्यूनिटी के लोग कहा जाएंगे दूसरे धर्म को लोग कहा जाएंगे यह एक एजेंडा था उनका 400 वाला हिंदू राष्टा वाला वो एजेंडा फैल हूँ चुका है और मैं कहा रहा हूं यह जो चिल्ला रहे हैं हिंदू राष कोई दिक्कत नहीं हमें लेकिन किसी पर जबरतित होपना वो गलत है और इस चीज़ का विरोध करते हैं एक आखरी सवाल में ले रहा हूं संसद में नई संसद बावन में सैंगोल लगा हुआ है कई लोग विरोध करने की राजतंत्र का प्रतीक है अब लोगतंत्र में जनिता की ताकत है जनिता की सरकार है तो इसको हटाया जाए आपका क्या उपीनियन है इस नई संसद का उद्गाटन हुआ उस दोरान से चर्चा में आया हुआ है ये एक तरह की तानासाही का सिंबोल मैसूस होता है उसके इतिहास में अगर जाते हैं तो वही चीज है कि राजसाही का सिंबोल है और आवेश्चे उन्होंने कोशिश किया था लेकिन देश की जनता ने एक शांदार परदर्शन करके तमाचा मारा है लोकतांत्रिक तरीके से इच इसका गलत तरीके से ये रास्ता राजसाही व्यवस्ता को लाना चाह रहे थे लेकिन जनता ने अच्छा कि हम लोगों ने किया है और हम लोग आगे भी करेंगे कि सिंगल को हटना चाहिए कि वह राजसाही का प्रतिक है यह थे राजकुमार रोत जी जो कि राजस्तान के बासवारा से सांसर चुने गए हैं और जो बेबाकी से अपनी बात रखते हैं वो आपने सुना इस बातची को The Newsweek का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यू ही अंबिट करवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहें इस QR कोड को स्कैन करें और Newsweek के खाते में अपनी दान की राशी भेजें क्यों आर्कोड के अलावा आप UPI की जरिये भी मदद कर सकते हैं आप हमारी UPI ID Newsweek at the rate Yes Bank पर भी मदद भेज सकते हैं इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं खाते का नाम है Newsweek Foundation अकाउंट नंबर है 0235-887-0000-640 IFAC कोड है Yes B 0000-235 बैंक का नाम Yes Bank है और ब्रांच है नहरू पैलेस दिली आप डोनेशन के एवज में इंकम टेक्स में भी छूट पा सकते हैं डोनेशन के रसीद पाने के लिए ट्रांजेक्शन का स्क्रीन शोट हमें बेजें टाइप करें डोनेशन स्पेस अपका नाम और हमें 8595794224 पर वाट्सेप करें